मेरी कलम से शीर्षक गोपाल की दीपावली। वैसे तो दीपावली पर शहरों के बाज़ारों में काफ़ी भीड़ रहती है, खासकर रात के समय तो बाज़ारों की रौनक में चार चाँद लग जाते हैं। जिधर देखो उधर खरीद फरोख्त का बाज़ार गर्म रहता है। बाज़ार में मनपसंद सामान की बिक्री होने से ग्राहकों के चेहरे चमक उठते हैं और अच्छा कारोबार होने से दुकानदारों के चेहरे चमक उठते हैं। इस दौरान इसी भीड़ में एक लड़का अपने कंधे पर कूड़े का थैला लटकाए बाज़ार में घूमता रहता है। बाज़ार के अंत में रेडीमेड कपड़ों की छोटी सी दुकान जो रहमत खान की है, वो रोज़ाना दुकान के सामने ग्राहकों को लुभाने के लिए बच्चों के कपड़े लटकाए हुए रखता है। दुकान से बाहर खड़े होकर उन्हीं की ओर वो लड़का देखता रहता और रहमत खान उस लड़के की ओर देखता रहता। ताका ताकी का ये खेल अब रोज का काम सा बन गया। लड़के को इन कपड़ों को देखने में मज़ा आता और रहमत खान को लड़के को कपड़ों को निहारती आँखों से देखने में मज़ा आता। लड़का रात को करीब नौ बजे आता था। वो दुकान के सामने खड़ा होता और करीब आधे घंटे तक खड़े खड़े कपड़ों को निहारता रहता और चला जाता। रहमत खान ने इस लड़के को लगातार देखकर अंदाज़ा लगा लिया था कि ये बहुत गरीब बच्चा है और अनाथ भी हो सकता है। दीपावली है, हो सकता है वह कपड़े खरीदना चाहता हो क्योंकि वह हिंदू है, लेकिन उसकी परिस्थितियाँ, उसकी गरीबी या उसकी जेब उसे कपड़े खरीदने की इजाज़त नहीं देती होगी, इसलिए वह कपड़े देखकर ही अपनी चाहत पूरी कर लेता होगा। उसकी गरीबी का ख्याल आते ही रहमत खां का दिल पसीज गया और उसने लड़के को पास बुलाया, कहा, यहाँ आओ लड़के। जब लड़का रहमत खान के पास गया तो रहमत खान ने प्यार से पूछा, क्या बात है बेटा? लड़के ने कहा, कुछ नहीं अंकल, आपकी दुकान में कपड़े बहुत अच्छे हैं, इसलिए देखता रहता हूँ, बस इतना ही। रहमत ने कहा, तुम्हारा नाम क्या है? उसने कहा, गोपाल। रहमत ने पूछा, कहाँ रहते हो? उसने कहा, शहर के उस पार झुग्गी झोपड़ी में। तुम्हारे माता पिता क्या कर रहे हैं? उसने कहा, मेरे माता पिता नहीं है चाचा, वे दोनों मुझे कोरोना में अकेला छोड़कर भगवान के पास चले गए। बूढ़ी दादी ही मेरी देखभाल करती है, उन्हीं के साथ रहता हूँ। रहमत ने कहा, बहुत देर हो गई है बेटा, घर जाओ, दादी इंतज़ार कर रही होगी। लड़के ने खुशी से सिर हिलाया और कूड़े का थैला उठाया और हताश कदमों से चला गया। लड़के को जाता देखकर रहमत खां को ख्याल आया कि अनाथ और गरीबी भी क्या बुरी बला है। अल्लाह की मर्ज़ी, शायद अल्लाह ने गरीबों और यतीमों के लिए अमीर लोगों पर ज़कात फ़र्ज़ की है, चाहे वह हिंदू हो या मुसलमान। भगवान ने चाहा तो कल जब गोपाल आएगा तो मैं उसे एक शर्ट और एक निक्कर दूँगा ताकि बेचारे अनाथ की दीपावली अच्छी से मन जाए। आखिर ज़कात मुझ पर भी तो फ़र्ज़ है। जब आप ज़रूरतमंदों को देंगे तो आपको इनाम मिलेगा। ज़कात सिर्फ रमज़ान में ही देना ज़रूरी नहीं।
अगले दिन रहमत खान ने एक खूबसूरत शर्ट और निक्कर निकाली और काउंटर पर रखते हुए सोचा कि गोपाल आएगा तो उसे दूँगा। नौ बज रहे थे, गोपाल के आने का समय हो गया था। रहमत खां बड़ी उत्सुकता से गोपाल का इंतजार कर रहा था, लेकिन काफी देर तक गोपाल उन्हें नजर नहीं आया। जब वह आया तो वह पानी पीने के लिए दुकान के पीछे गए थे और जब पानी पीकर लौटे तो देखा कि गोपाल उसके लिए निकाल रखी शर्ट और निक्कर लेकर भाग रहा था। उन्होंने उसे आवाज़ दी, अरे रुको, और उसके पीछे भागने लगे। कुछ दूर तक दौड़ने के बाद उन्होंने गोपाल को पकड़ लिया और चिल्लाने लगे, गोपाल तुमने ये क्या किया? मैंने तुम्हें उपहार में देने के लिए शर्ट और निक्कर निकाला था, क्योंकि मुझे तुम्हारी सादगी और मासूमियत बहुत भा गई थी। और कल जब तुमने अपने अनाथ होने की बात कही थी, मैंने पहले ही तुम्हें यह शर्ट और निक्कर देने का फैसला कर लिया था दीपावली के लिए, लेकिन आज तुमने मेरा भरोसा तोड़ दिया। काश तुम ऐसा ना करते। रोते रोते गोपाल की आंखों में आंसू छलक पड़े और उसने रहमत खां के पैर पकड़ लिए। भीड़ में से किसी ने गोपाल को थप्पड़ मारना चाहा तो रहमत खान ने गोपाल को छूने की गलती न करने की चेतावनी दे डाली। इस दौरान लड़के ने रहमत से कहा, अंकल मुझे माफ़ कर दो। कहते हुए गोपाल रहमत खां से लिपट गया। रहमत खां ने गोपाल के सिर पर हाथ रखा और करुणा से कहा, चलो बेटा मेरे साथ आओ, भविष्य में कभी ऐसी हरकत और गलती ना करना, क्योंकि अब तुम अनाथ नहीं हो बेटा। तुम्हारे चाचा रहमत खां अभी जीवित और तुम्हारे साथ है। मेरी कलम से अंतर्राष्ट्रीय साहित्यकार एमजेएफ डॉक्टर रौनक जमाल।